नमस्कार, ये पेठे के बीज है जिसे पंपकिन के सीड के नाम से जाना जाता है। ये आपको बहुत सारी कंपनियां ऑनलाइन बेचती हैं, उनसे आपको आसानी से मिल जाएगी। या आप जहां पे रहते हैं वहीं देसी जड़ी बूटियां रखते हैं, किराने का सामान रखते हैं, जो उनके पास आसानी से मिल जाएगा। इसके अंदर बहुत ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जैसे manganese, magnesium, phosphorus, vitamin E, vitamin K, vitamin C, iron, protein इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। जस्ता पाया जाता है, तांबा के गुण पाए जाते हैं और भी अन्य बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी बाल से लेके नाखून तक जो हमारे शरीर में ऑर्गेन भी होते हैं, तो उनको रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र सात धातुओं को और हमारी बहुत सारी बीमारियों को दूर करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है और हमें स्वस्थ बनाए रखने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि इसका इस्तेमाल आप ज़रूर करें और अपने आप को स्वस्थ बनाएं। ये पेठे के बीज आपको जो पेठा पक जाता है उनके अंदर जो बीज निकलते हैं उनको सुखा के छील के उसके अंदर से ये गिरी निकलती है जिसे मगज और सीड के नाम से भी जाना जाता है। पंपकिन के सीड कह लो, पेठे का बीज कह लो, तो उसके नामों से बड़े आसानी से जाना जाता है और बड़े आसानी से मिल भी जाता है। इसको हम सब्जी में इसका जो पाउडर बना के सब्जी में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके पाउडर को सूप बना के हम पी सकते हैं। इसके पाउडर का काढ़ा बना के हम ले सकते हैं। इसके बीजों को जो ये हमारे पास मगज दिख रहे हैं ना आपको, इनके बीजों को निकलवा पिरवा के, जो कि जैसे बादाम रोगन पिरवाते हैं ना, जैसे मशीन में डाल के उसका तेल निकालते हैं, उसी तरह इनका तेल निकाल के भी पिया जाता है या मालिश करी जाती है। इसके बहुत अनगिनत फ़ायदे पाए जाते हैं, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आप उसका इस्तेमाल करके अपने आप को स्वस्थ बना सकें। इसके पाउडर की मात्रा होती है आधा से एक चम्मच सुबह, आधा से एक चम्मच शाम को। कहने का मतलब तीन ग्राम से लेके छः ग्राम तक आप इसका इस्तेमाल सुबह, तीन ग्राम से लेके छः ग्राम तक शाम को गुनगुने पानी या गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करके अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। बहुत से लोग जो इसके बीजों का तेल निकलवाते हैं ना, तेल का इस्तेमाल 10 से 20 बूंद का इस्तेमाल आप दूध में घोल के या चौथाई चम्मच के करीब दूध में घोल के इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। कुछ बीमारियों में खाने में इस्तेमाल किया जाता है इसका तेल, कुछ बीमारियों में मालिश करने में किया जाता है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर बीमारियों में खाना खाने के बाद बताया जाता है, मगर कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिसमें खाना खाने से पहले भी इसका इस्तेमाल बताया जाता है। ज़्यादातर बीमारियों को ये तीन महीने में ही ख़त्म कर देता है, मगर कुछ ऐसी बीमारियां होती है जिसमें इसको तीन से छः महीने ठीक करने में लग जाते हैं। इसका किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और ना ही इसकी किसी भी प्रकार की आदत पड़ती है, इसलिए आप बिल्कुल निश्चिंत होकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग हमेशा सिर दर्द से परेशान है, सिर की नसें कमज़ोर है और जिसकी वजह से उनको आधे सिर में दर्द होता है जिसे migraine के नाम से कहते हैं, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसके बीजों को पीस के पाउडर बना के आधा से एक चम्मच सुबह शाम गाय के गर्म करके दूध, उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड मिला के आप सुबह शाम खाना खाने के बाद इस्तेमाल करें और इसके बीजों का तेल निकलवा के रख लें। उस तेल से आप सिर पे मालिश करें और वो तेल तीन बूंद नाक में डाल के ऐसे खींचे और तीन बूंद डाल के ऐसे खींचे। ऐसा करने से सिर की नसों को ताकत मिलती है और उसमें सूजन जमा नहीं होने देती और जिससे migraine की शिकायत हमेशा हमेशा दूर हो जाती है। कहते हैं कि migraine बहुत कारणों से होता है और ये अपने समय अनुसार किसी का ठीक भी हो जाता है, किसी का नहीं ठीक होता, लेकिन ऐसा कहना गलत माना जाता है। कई अगर इसका इस्तेमाल आयुर्वेद में अच्छे ढंग से किया जाए तो सभी प्रकार के migraine से छुटकारा पाया जा सकता है और ये कोई लाइलाज बीमारी नहीं है। इसका इस्तेमाल करके आप दवाई का इस्तेमाल करके अपने आप को पूर्ण रूप से स्वस्थ बना सकते हैं। जिन लोगों का cholesterol बढ़ा हुआ है, खास तौर पे बैड cholesterol बढ़ा हुआ है और गुड cholesterol घटा हुआ है और उनको हमेशा शरीर में अकड़ाहट, सुनापन, नसों में सुनापन और हमेशा घबराहट, बेचैनी तंग करती है, थोड़ा काम करते हैं सांस फूल जाता है और बीपी की समस्या बनी रहती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए पंपकिन के बीज बहुत फ़ायदेमंद है। पंपकिन के बीज ला के आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के बाद लेना शुरू कर दे तो बहुत जल्द आपका जो खराब cholesterol है ना, बैड cholesterol जिसे कहा जाता है, वो सामान्य हो जाएगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। जिन लोगों का हमेशा होठ फटा हुआ रहता है उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज का तेल जो आपने निकलवाया है ना, उस तेल की मालिश करें और चौथाई चम्मच तेल एक गिलास गर्म दूध में, गाय के गर्म दूध में मिला के शाम को एक दिन में लेना शुरू कर दें तो आपका हमेशा ऐसा रहेगा, होठ बिल्कुल सामान्य रहेगा और वो पूर्ण रूप से फटेंगे नहीं और देखने में भी अच्छे दिखेंगे। जो लोग गठिए से परेशान हैं, जैसे रूमेटॉइड arthritis से, ओस्टियो arthritis से, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए पंपकिन के बीज का पाउडर बना के सुबह शाम गाय के गर्म दूध के साथ एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को खाने में इस्तेमाल करें और इसका बीज का तेल निकलवा लें, उस तेल की आप मालिश करें। ऐसा करने से सुबह शाम मालिश करें और सुबह शाम इसका खाने में इस्तेमाल करें।
इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं, जिससे आपके जोड़ों में दर्द और सूजन की शिकायत हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। क्योंकि गठिए से परेशान लोग हमेशा सुबह उठते समय उनको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, ज़रा सा बैठ के उठते हैं तो उनके जोड़ों में दर्द की शिकायत तंग करती है और पूरी तरह से अपना काम करने में वो असमर्थ अपने आप को महसूस करते हैं। तो इससे उनको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। जिन लोगों को पेट में बार-बार कीड़े की शिकायत हो जाती है तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि उनके मुंह से हमेशा लार बहती है, या मान लीजिए बात कहते हैं तो मुंह से थूक बाहर आ जाता है, या मान लीजिए सोते समय दांत ऐसे ऐसे रगड़ते हैं, या पेट में कई बार दर्द और पेट में भारीपन की शिकायत तंग करती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पंपकिन के बीज पीस के पाउडर बना के एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को गुनगुने पानी के साथ लेना शुरू कर दें, तो ये बहुत जल्द आपके पेट से कीड़े की पूर्ण रूप से गुदा द्वार से बाहर निकाल देगा और आपको हमेशा के लिए कीड़ों से छुटकारा दिला देगा। जिन लोगों की हड्डियां कमज़ोर है, हड्डियों में गाढ़ापन कम हो जाता है ना, जिसे घनत्व कहते हैं, वो गाढ़ापन कम हो जाता है, हड्डियां कमज़ोर हो जाती है। ऑस्टियोपोरोसिस वाले पेशेंट की भी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, तो बार बार लचक मारती है या टेढ़ी हो जाती है, या मान लीजिए बार बार फ्रैक्चर की दिक्कत तंग करती है, या जो फ्रैक्चर हो गया है और वो अपने आप को जल्दी स्वस्थ करना चाहते हैं, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए इनके बीजों का पाउडर बना के खाना और इनके बीजों के तेल से निकला हुआ जो बीज से तेल होगा उस तेल की मालिश करना बहुत फ़ायदेमंद है। उसका इस्तेमाल करके आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। इसका जो बीज का पाउडर बना के आधा से एक चम्मच सुबह शाम गाय का दूध गर्म कर लें, उस गर्म दूध के साथ आप इसका इस्तेमाल करें तो बहुत जल्द हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। सुबह शाम इसका इस्तेमाल करें तो बहुत सोने पे सुहागे वाला रिजल्ट मिलेगा। इसी तरह इसका जो मालिश करने से हड्डियां काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं और फ्रैक्चर की शिकायत भी पूर्ण रूप से चली जाती है। ऑस्टियोपोरोसिस की शिकायत भी हमेशा के लिए दूर हो जाती है। कहने का मतलब इसके तेल से मालिश करें और इसके बीजों का खाने में इस्तेमाल करें। जो लोग कब्ज से परेशान रहते हैं, कब्ज से परेशान तो पेट से परेशान रहते हैं, मगर कब्ज से क्या होता है कि दिमाग हमेशा झुंझलाया सा रहता है, गुस्सा सा बना रहता है और सारा दिन खराब हो जाता है। एक बारी सुबह फ्रेश पूरे ढंग से हो जाए तो फिर सारा दिन अच्छा हो जाता है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा, और वो तरह तरह से क्या करते हैं, कब्ज को ख़त्म करने के लिए तरह तरह से पाउडर और सिरप कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं। सुबह पेट साफ एक बार ही ना होने की बजाय कई बार होता रहता है, उससे उनके शरीर में कमजोरी बनती चली जाती है। उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए पंपकिन के बीज का पाउडर बना के रख लें। आप इनके बीज का एक चम्मच पाउडर सुबह शाम गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से बहुत जल्द आपको कब्ज की शिकायत से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि आपके पाचन तंत्र को ताकत देगा, आपके आमाशय को ताकत देगा, आपके अंतड़ियों को ताकत देगा, जिससे आपका पाचन तंत्र बढ़िया हो जाएगा और कब्ज की शिकायत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। अब जो लोग मोटापा घटाना चाहते हैं, मोटापा जो व्यक्ति अपने सामान्य वजन से, जो उनका कद है उससे उनका जो वज़न है ज़रूरत से ज़्यादा है। मोटापा तो हर कोई घटाना चाहता है, मगर वो ये भी चाहता है कि मुझे मेरे शरीर पे किसी प्रकार का साइड इफेक्ट ना हो और मुझे किसी प्रकार की कमज़ोरी महसूस ना हो। और मोटे लोगों को सांस जल्दी फूल जाता है और उनको हमेशा जैसे एक थकान सी महसूस होती है और एक आलसपन बना रहता है और तरह तरह के कहते हैं ना मोटापा, कब्ज़, पेट की समस्या, हमेशा पेट की समस्या, इन चीज़ों से जो व्यक्ति जूझता रहता है वो हमेशा कोई ना कोई बीमारियों से भी जूझता रहता है। इसीलिए कहते हैं मोटापा बीमारियों का घर माना जाता है। एक बीमारी आई ठीक हुई, दूसरी आ जाएगी रहने के लिए। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप परेशान मत होइए। इस बीजे जो इनके पंपकिन के बीज होते हैं उनके अंदर वसा को घोलने की बहुत अद्भुत शक्ति पाई जाती है। इसके पाउडर को बना के आप गुनगुने पानी के साथ सुबह दोपहर शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले लेना शुरू कर दें तो आपके पेट और कूल्हे पे, शरीर पे जहां भी आपके ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में चर्बी जमा है वो धीरे धीरे मेल्ट होती चली जाएगी और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ होते चले जाएंगे। जो लोग आमाशय में जलन से परेशान हैं, आमाशय में कुछ भी खाते हैं तो आमाशय में एकदम जलन उत्पन्न हो जाती है, या कुछ नहीं भी खाते हैं तो खाली पेट भी यहाँ जलन होती है, कहते हैं ना जो कलेजे में जलन होती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसमें एसिड बनने लग जाता है जिसकी वजह से जलन उत्पन्न होती है। इनके बीजों में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हमारे आमाशय को और पाचन तंत्र को अच्छा करते हैं, जिससे एसिड की मात्रा कम हो जाती है। उस वजह से हमारे कलेजे में जलन की समस्या भी दूर हो जाती है, जिसे अम्लपित्त एसिडिटी के नाम से भी जाना जाता है। आप इनके बीजों का सुबह एक चम्मच, शाम को एक चम्मच ठंडे पानी के साथ, ठंडे पानी बर्फ़ वाले पानी के साथ नहीं, मटके वाले पानी के साथ, और खाना खाने से एक घंटा पहले इसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जल्द आपके कलेजे में जलन की समस्या दूर होती चली जाएगी और आप अपने आप को बहुत अच्छा महसूस करेंगे। जो लोग उच्च रक्तचाप से परेशान है, जिसे बीपी हाई के नाम से भी जाना जाता है, high blood pressure के नाम से भी जाना जाता है, उनका बीपी हमेशा बढ़ा हुआ रहता है और हमेशा गुस्सा, चिड़चिड़ापन बना रहता है। जरा सा आप कुछ कह दो तो वो आपके प्रभाव वो एकदम करने लग जाते हैं, जैसे एकदम पूरी तरह से झुंझला जाते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप इनके बीजों को पीस के पाउडर बनाएं और सुबह शाम एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल करना शुरू कर दें। ऐसा करने से बहुत जल्द, क्योंकि बीपी बढ़ने की समस्या जो होती है हमारे धमनियों में, नसों में जो सख्तपन आ जाता है और उनके अंदर क्या होता है कि हमारे जो खून का दौरा होता है उसका दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो उसको दबाव को ख़त्म करता है, हमारी नसों नाड़ियों को लचीलापन बनाए रखता है, जिससे हमारा बीपी हमेशा कंट्रोल में रहता है। कैसे कहते हैं कि भी ये आपका बंदा आपके कंट्रोल में है। इसी तरह आपका जो बीपी है इसके खाने से कंट्रोल में बना रहेगा। बस आप इसका इस्तेमाल रोज़ाना करें, सुबह शाम करें और एक चम्मच गर्म पानी के साथ सुबह शाम भोजन के बाद इसका इस्तेमाल करने से बीपी हाई की समस्या से बहुत जल्द छुटकारा मिल जाता है। जो लोग बवासीर की बीमारी से परेशान हैं, बवासीर की बीमारी में बादी बवासीर, खूनी बवासीर से परेशान रहते हैं। कुछ लोगों को गुदा द्वार पे जलन दर्द होती है और कुछ लोगों को गुदा द्वार से खून आता है। कई लोगों को गुदा द्वार के अंदर से, कई लोगों को गुदा द्वार से बाहर से खून आता है और वो परेशान रहते हैं कि क्या ऐसा करें जिससे इस बीमारी से छुटकारा मिल जाए। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है पंपकिन के बीज। आप इसका इस्तेमाल करके अपनी बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। एक चम्मच पाउडर सुबेरे, एक चम्मच पाउडर शाम को पंपकिन के बीजों से बना हुआ पाउडर इस्तेमाल करें और गुनगुने गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करें, जिससे आपके बवासीर की बीमारी हमेशा के लिए दूर होती चली जाएगी और आप अपने आप को पूर्ण रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे। और उन लोगों को एक बात और कहना चाहूँगा, गुनगुने पानी में हल्की सी फटकड़ी डाल के आप उससे भी सिकाई करें, जिससे आपको मल द्वार में जो गुदा द्वार में है, अंदर से या बाहर से मस्से फूले हुए हैं, वो पूर्ण रूप से ठीक हो जाएंगे। जो लोग हमेशा जुकाम नज़ले से परेशान रहते हैं, जुकाम वाले तो क्या होता है कि उनका नाक बहता रहता है और नज़ले वालों का क्या होता है कि अंदर अंदर उनके आंखों पे, दिमाग पे पड़ता रहता है, उनके गले पे पड़ता रहता है, उनके फेफड़ों को ख़राब करता रहता है, उनके शरीर में कमज़ोरी बनाता चला जाता है और वो परेशान रहते हैं। उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप पंपकिन के जो बीज है उनका पाउडर बनाएं। एक चम्मच पंपकिन के बीज लेके उसमें आप एक बर्तन में डालें, एक गिलास दूध डालें, आधा गिलास उसमें पानी डालें, आधा चम्मच उसमें हल्दी का पाउडर डालें और चौथाई चम्मच उसमें सौंठ, जो अदरक का सुखा के बनाते हैं ना उसे सौंठ कहा जाता है, उसका चौथाई चम्मच पाउडर डालें और दो काली मिर्च कूट के उसके अंदर डालें और उसे अच्छे से उबालें। उबल उबल के सिर्फ दूध जो बच जाए ना उसे छान के आप पानी जो डाला था वो जल जाएगा, मात्र दूध रह जाएगा। तो उन दूध को छान के आप सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करेंगे और रोज़ाना करेंगे तो जुकाम नज़ले की समस्या से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। पंपकिन के बीजों के मैंने आपको इतने सारे फ़ायदे बताए, तो इसके कुछ नुकसान हैं वो भी बता देता हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कि हर चीज़ की अति नुकसान कहते हैं, इसीलिए इसकी ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल मत करें। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो ये ज़्यादा कुछ नहीं कि एक दो दस्त इससे आपको तंग कर सकते हैं और आपका पाचन तंत्र आपका डगमगा सकता है। इसीलिए आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा मात्रा में मत करें, जितने मात्रा में बताया गया उतनी मात्रा में इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।